हेलो दोस्तो स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल रसर आर्मी गेमिंग में दोस्तो आज में बात करने करें बढ़िया सा कंट्रोल और सेंसिटिविटी का जो आपती गेमप्ले को इंप्रूव कर देगा यह वीडियो थोड़ा सा बढ़ा है लेकिन आपको प्रो क्लेय पाए तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं पहले हम बात करेंगे बेसिक सेटिंग का जहां पर आपको मिल जाएंगे बहुत सारे बटन्स हम पहले एम असिस्ट को देखेंगे तो अगर आप एम क्लोज करें फिलते हो तो आपका जल्दी ही एम इंप्रूव होगा और आप अच्छे से प्लेयर बन सकते हो फिर नीचे वाले शेटिंग को दोस्तों हाथ नि लगाएंगे जैसे वैसे रहने देंगे फिर जाब हम आएंगे पिक एंड फायर पर पीक एंड फायर को कर लेना है इनेवल पिक ऑप्शन को टैप टू होल्ट टैप टू लीन ही रहने दो पिक एंड ओपन स्कोप को इनेवल कर लो फिर आप स्कोप मोड को मिक्स पर रखो यह सबसे बढ़िया है देना सबसे इंपोर्टेंट आता है इसमें गाइरो स्कॉप का तो दोस्तों गाइरो स्कॉप का अल्वेज होन ही रखो और मैं आपको इस वीडियो के एंड में बात मत लगाना वह जैसे है वैसी डिफॉल्ट रहने देना दोस्तों आप हम बात करेंगे फोर फिंगर कंट्रोल की यह कंट्रोल बहुत ही आसान है आप आसानी से कर लोगे और जल्दी इस पर आडप्ट भी हो जाओगे तो दोस्तों देखते जो आप मैं कैसे कैसे कर रहो यह आप बहुत ही आसानी से कर लोगे दोस्तों लेफ्ट फायर बटन को उपर लेना और थोड़ा सा बड़ा कर देना और उसका ट्रांसपेरेंसी कम कर लो आप फिर नेम लिस्ट को नीचे कर लो और छोटा कर लेना तो ड्राइव और इजीट बटन को दोनों एक साथी रखो यह दोनों आपके गेमप्ले में कभी भी एक साथ नहीं आएंगे इससे आपके स्क्रीन पे स्पेस भी बचेगा दोस्तो रिलोड बटन को थोड़ा बारा कर लेंगे और उसकी ट्रांसपेरेंसी भी कम कर लेंगे फिर क्राउच बटन को एड़्जिट कर लेंगे उसकी साथी बड़ा करेंगे उसकी ट्रांसपेरेंसी भी कम कर लेंगे दोस्तों देखो मैं किसे करता हूँ आप कर लोगे साइगे उसी तरह जंप बटन को भी अड़ेस्ट कर लेंगे कर लेंगे स्कोप बटन को उपर लेंगे ताकि वह फोर फिंगर के लिए आसान हो जाए कर ले धहा है तो ऐसे ही सारे बटन को आडजस्ट कर लेंगे तो आपको दिखा कि स्कीन पर बस यूजफुल बटन सी बचें जो आपके गेमप्ले को इंप्रूब कर देगा दोस्तों बैग वाले बटन को हम राइड साइड में रखेंगे यह बहुत ही इस रूल है राइड साइड में अगर हम रखें तो भागते हुए भी अपने जो सामाने इक्स्ट्रा जो सामाने उसको ड्रॉप कर सकते हैं दोस्तों यहां पर हमारा फोर फिंगर कंट्रोल रेडी है अब हम बात करेंगे ग्राफिक्स का ग्राफिक्स में अवेलेबल है डिफरेंट वैरियंस मेरा फोन सपोर्ट करता है एसदी और अल्ट्रा आपका फोन जो सपोर्ट करेंगे उसी पे चलाइए ताकि आपका गेमप्ली चौपी नहोग वेहिकल की स्टैंडर्ड सेटिंग ही रहने दे दोस्तों आप मैं बात करने जारो इंपोर्टेंट सेटिंग नहीं नहीं बहुत ही इ जाओगे दोस्तों आप सबसे में सेर करने जारो मेरा आइडल गायरोस्कोप सेंसिटिविटी और यह सेंसिटिविटी मुझे हेल्प करता है जीरो रिक्वाइल गेमप्ले में दोस्तों यह सेंसिटिविटी डिपेंड करता है आपके डिवाइस के परफॉमेंस पर आपका दिवाइस जितना अच्छा रहेगा उतने अच्छे तरीके से सेंसिटिविटी काम करेगा और हो सकता आपका डिवाइस अच्छा नहों तो इतना अच्छा से काम नहीं करेगा तो दोस्तों मैंने गाइडियोसकोप का सेंसिटिविटी सेट कर लिया है अब आगे बढ़ेंगे vidare सब्सक्रेब पहले बात कर लेते हैं एडियस क्या होता है एडियस मतलब एम डाउन साइट यह संसटीव की तभी काम आता है जब आपके आप में गन हो या आप स्कोप ओपिन करते हो उसमें नोए स्कोप हो या फिर कोई भी स्कोप हो अगर आप आइडल सेंसिर्वीटी निकाल लेते हो तब एके में फोड़ेक्स लागर भी फायर करें तो आपका एम नहीं हिलेगा दोस्तो इसके बाद जो भी सेटिंग है उसको डिफॉल्टी रहने देतो बढ़िया है मैं उमेद करता हूँ आप सबको यह वीडियो बहुत पसंद आया होगा तो सब्सक्राइब करना ना भूले